नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं Kamaldevrai और आपने एक बार फिर देखना शुरू कर दिया है आपका अपना यूट्यूब चैनल द Ghazipur. दोस्तों मैं आपको बता दूं, आज दो और Corona Positive मरीज पाए गए हैं, इनकी पुष्टि हुई है इनके सैंपल की रिपोर्ट से। ये रिपोर्ट भेजा गया था परसों स्वैब बीएचयू को। आपको मैं बता दूं, अब Ghazipur जनपद में Corona Positive Covid 19 positive मरीजों की संख्या, संक्रमित व्यक्तियों की संख्या हो गई है तीन और इन तीनों व्यक्तियों को Covid 19 hospital number one Mohammadabad में शिफ्ट किया गया है, जिसे आप सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बैजलपुर के नाम से भी जानते थे, और उसको इस समय Covid 19 hospital number one बनाया गया है कोरोना वायरस के इस महामारी के समय में। जहां तक बात करें कोविड 19 के उन तीनों संक्रमित व्यक्तियों को, तो उन्हें एसडीएम Mohammadabad, सीओ Mohammadabad और Covid-19 Hospital नंबर वन के अधीक्षक डॉक्टर आशीष कुमार राय को सुपुर्द कर दिया गया है। मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, कोविड हॉस्पिटल वन में वही केसेज रखे जाएंगे जो अनकॉम्प्लिकेटेड हों। आप इस बात को एक बार फिर ध्यान से सुन लीजिए, Covid-19 Hospital 1 में वही केसेज रखे जाएंगे जो अनकॉम्प्लिकेटेड हों, और जो केसेज कॉम्प्लिकेटेड होंगे वो Covid-19 Hospital 2 Ghazipur या Covid hospital Covid 19 hospital number three BHU में भेजे जाएंगे। आपको मैं बता दूं, Ghazipur जनपद में अभी तक कुल आंकड़े तीन हो चुके हैं कोरोना संक्रमित मरीजों के। Mohammadabad वासियों, मैं आपको बता दे रहा हूं, अभी भी आप सचेत हो जाइए। और मैं आपको बता दूं, मछली बाजार Mohammadabad, जहां की इस समय सब्जी मंडी लग रही है, तमाम लोगों की भीड़ देखी जा सकती है। सुबह में वहां की तमाम तस्वीरें अभी भी आ रही हैं, जहां पर लोग सोशल डिस्टेंस का पालन करते हुए नहीं देखे जा रहे हैं। एक बार फिर इस बात को सुनिए, लोग सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ाते हुए साफ देखे जा सकते हैं। आखिर किसके लिए लगाया गया है ये लॉकडाउन? आखिर क्या ज़रूरत थी देश को अपनी अर्थव्यवस्था को ध्वस्त करने की, तहस नहस करने की? क्या ज़रूरत थी देश को 21 दिनों के लिए बंद करने की? जी हाँ, वो ज़रूरत यही थी कि आपकी जान बचाई जा सके। इसीलिए केंद्र सरकार ने पूरे भारत में एक साथ लॉकडाउन की घोषणा की, और यदि आप ही उस नियम का पालन नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आप अपने परिवार और समाज के लिए खतरे का सबब बन सकते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को एक बार फिर बता दे रहा हूं, कुल उन्नीस, 19 जिलों के टेस्ट सैंपल स्वैब बीएचयू में इस समय टेस्ट के लिए जा रहे हैं। छः मंडल, पूर्वांचल के छः मंडल से टेस्ट सैंपल स्वैब बीएचयू में पहुंच रहे हैं। ये मंडल मैं आप लोगों को गिनवा देता हूं: प्रयागराज, मिर्जापुर, वाराणसी, आजमगढ़, बस्ती और गोरखपुर। ये छः मंडल हैं जिनके टेस्ट सैंपल इस समय बीएचयू में जांच के लिए पहुंच रहे हैं। और आप लोगों को मैं बता दूं, डॉक्टरों के सामने इस समय ऐसी चुनौती है कि डॉक्टर अपनी नींद पूरी नहीं कर पा रहे हैं। जहां तक बात मैं Covid-19 Hospital 1 की करूं तो आशीष कुमार राय ने मुझे ये बताया, बातचीत के दौरान मैंने आशीष कुमार राय से बात की जो इस समय Covid-19 Hospital नंबर 1 के अधीक्षक हैं। उन्होंने मुझे बताया कि कुल 50 कर्मचारियों की टीम है कोविड हॉस्पिटल 1 Mohammadabad में। कुल <clears throat> उन्होंने मुझे बातचीत के दौरान बताया कि Covid-19 Hospital नंबर 1 में कुल 50 कर्मचारियों की टीम है जो 25-25 के दो टीमों में काम कर रही है। इनके काम करने के शिफ्ट 8-8 घंटे के हो रहे हैं। अभी भी 10 सैंपल, मैं आप लोगों को एक बार फिर बता रहा हूं, ध्यान से सुनिए, अभी भी 10 सैंपल आने बाकी हैं। जो परसों 12 सैंपल भेजे गए थे, जा जो परसों 12 सैंपल भेजे गए थे एचडीएफसी के बगल में स्थित महुआ बाग में जो मस्जिद है वहां के 12 सैंपल में से एक का रिपोर्ट अभी आना बाकी है। और उसके अलावा 9 सैंपल दिलदारनगर के भी भेजे गए हैं। जी हाँ, इस बात को ध्यान दीजिए, 9 सैंपल दिलदारनगर से भी भेजे गए हैं। ये जो जमात से आए हुए लोग थे ये दिलदारनगर से होते हुए Ghazipur मस्जिद में पहुंचे थे, तो 9 संदिग्धों के सैंपल दिलदारनगर से भी भेजे गए हैं। अभी भी 10 सैंपल्स की रिपोर्ट स्वैब बीएचयू से आनी बाकी है और हो सकता है कि आने वाले दिनों में एक आध और संक्रमित मरीजों की पुष्टि हो जाए। तो इसको लेकर बिल्कुल चौंकना नहीं है और आप चौकन्ने रहिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि लोग जागरूक हो सके। और अभी भी लॉकडाउन के बचे हुए दिनों का अनुशासन पूर्वक पालन करिए, अन्यथा ये आप, आपके परिवार और आपके समाज के लिए कहीं ना कहीं खतरे का सबब बन सकता है। धन्यवाद।